नमस्कार किसान भाईयों, बेश्टिगेंपॉइंट वी चैनल पर आपका स्वागत है किसान भाईयों, आज की वीडियो में हम रेपेड इंसेक्टी साइट के बारे में चर्चा करेंगे जो की किस्टल क्रॉप प्रोटक्शन का एक प्रोडक्ट है रेपीट का टेक्निकल नाम क्या है, रेपीट की कारवीधी क्या है और ये कौन-कौन सी इंसेक्ट को किंट्रॉल करता है, कौन-कौन सी फसल में इसका छिलकाव किया जाता है इसका डोज क्या है, पेकिंग साइच क्या है संपूर्ण जनकाई देंगे इसके पहले जो किसानमाई चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सस्क्राइब कर दें बगल की बेलाईगर घंटी भी बजा दें जिससे ऐसी वीडियो आपको समस्में पर मिलती रहे बात करते हैं रेपिट के टेकनिकल नाम की इसमें जो टेकनिकल चलता है वह है एसीटा मिप्रेड 20% यस्वी फॉर्म में चलता है बात करते हैं रेपिट क्या है तो रेपिट एक सिस्टमेटिक अनुवादक है इसमें एक इंसेक्ट के तंतिका तंत पर कार करता है जिससे इंसेक्ट की मृत्तू हो जाती है यह ट्रिपल एक्सन से कार करता है ओवेसाइडल, एडेल्टी साइडल, लार्वी साइडल के क्रिया से कार करता है यह एक ब्रोड इस्वेक्टम इंसेक्टिसाइड है अर्थाथ एक साथ बहुत सारे इंसेक्ट को कंट्रोल करता है इसका चिड़काओ करने के बाद इसका प्रीडाम आने सुरू हो जाते हैं और लमबे समय तक इसके प्रीडाम देखने को मिलते हैं बात करते हैं कौन-कौन सी फ़सल में चिड़काओ करना चाहिए तो कपास की फ़सल, गेहू, सर सो, अलू, चाय वह अन फल वर्गी फसल में भी इसका चड़काओ कर सकते हैं कौन कौन से पिष्ट को कंट्रोल करता है तो यह एफिड जैसे इट वायट फ्लाइ जैसे पिष्ट को कंट्रोल करता है इसके डोज की बात करें तो 80-100 ग्राम कर इसका चड़काओ करना चाहिए वहीं इसके पैकिंग के बात करें तो 20 ग्राम, 50 ग्राम, 100 ग्राम, 200 ग्राम वो एक किलो ग्राम की पैक में बजार में आसानी सुपलब्द हो जाता है तो खिसान भाईयों कैसे लगी जानकारी यदि अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें चर्ण को सब्सक्राइब करें कोई सुजहा हो तो कमेंट दें जै हिंद जै किसान